दिल्ली सरकार में पूर्व स्वास्थ्य मंत्री Satyendra Jain तिहाड़ जेल के बाथरूम में चक्कर आने की वजह से गिर गए, जिसके बाद पंडित दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इससे पहले भी जैन बाथरूम में गिर गए थे, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया। बता दें, मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े एक मामले में करीब एक साल से जेल में बंद सत्येंद्र जैन को बीते एक हफ़्ते में दूसरी बार अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं आम आदमी पार्टी के सूत्रों के अनुसार जैन को पहले भी रीढ़ की हड्डी में चोटें आई थी। उन्हें राजधानी दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल ले जाया गया था। हाल ही में उन्होंने अपने स्वास्थ्य का हवाला देते हुए सुप्रीम कोर्ट में हल्फनामा दाखिल किया था। जैन ने इस हल्फनामे में बताया कि जेल में रहने के दौरान उनका वज़न 30 किलो कम हो गया है। वहीं बीती 18 मई को ही सुप्रीम कोर्ट में सत्येंद्र जैन की जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान उनके वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने भी जैन के स्वास्थ्य का मुद्दा उठाया था। उन्होंने कोर्ट से कहा था कि जैन की तबीयत ठीक नहीं है और वह कंकाल जैसे नज़र आ रहे हैं। इस आधार पर उन्हें जमानत मांगी थी। बता दें, इससे पहले दिल्ली हाई कोर्ट ने जैन की जमानत याचिका खारिज कर दी थी। कोर्ट ने कहा था कि वह प्रभावशाली व्यक्ति हैं और वह गवाहों तथा सबूतों को प्रभावित कर सकते हैं। बता दें, पिछले दिनों हुई सुनवाई पर दिल्ली हाई कोर्ट में ईडी की तरफ़ से कहा गया था कि आरोपी के बयान से पता चलता है कि जैन ही फंड ट्रांसफ़र करने के बारे में सब कुछ जानते थे। ईडी ने कोर्ट में कहा था कि सेल कंपनियों ने साल 2015 और 16 में 1.5 करोड़ रुपए की एंट्री सत्येंद्र जैन के द्वारा की गई थी। ईडी ने मामले में आरोपी जवेंद्र मिश्रा के बयान को भी रिकॉर्ड पर लेते हुए कहा कि इस मामले में मोरस ऑपरेंडी यह था। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए इन खबर के साथ।